नमस्कार दोस्तों, तो मैं Deepak Rawat आपका फिर से आपके अपने YouTube channel the Global Academy By Deepak Rawat पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो बेटे आज क्लास में हम करने वाले हैं math का टॉपिक टाइम एंड वर्क, समय और कार्य को करने वाले हैं और आज इसकी फर्स्ट क्लास होगी। आपको ये जो क्लासेस मिलेंगी आपको बेसिक से एडवांस तक के सारे क्लासेस आपको मिलेंगी। आपका चाहे सीजीएल एग्जाम हो, चाहे मेंस का एग्जाम हो सीजीएल का, उसके सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। दूसरा साथ ही प्रीवियस ईयर के जो आपके क्वेश्चन आए हुए हैं पेपरों में, एग्जाम में आपके में, वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, चाहे वो सीपीओ का हो, चाहे वो CHSL का हो, चाहे वो सीजीएल का हो। तो हम बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करेंगे। तो आज का टॉपिक जो है हमारा टाइम एंड वर्क, समय और कार्य है। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। आपका पहला क्वेश्चन है, ए अकेला एक काम को तीन दिन में और बी अकेला उसी काम को छह दिन में पूरा कर सकता है। ए अकेला एक काम को तीन दिन में और बी अकेला उसी काम को छह दिन में पूरा कर सकता है। ए और बी यदि साथ मिलकर काम करें तो इस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे? क्वेश्चन कह रहा है यदि ए और बी एक साथ मिलकर करते हैं तो आपको बताना है काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा। ऑप्शन आपके सामने है छह, एक, तीन या फिर दो। ये आपका क्वेश्चन है। तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन से शुरुआत कर रहे हैं। क्वेश्चन कह रहा है ए किसी काम को करता है तीन दिन में और बी करता है छह दिन में। सबसे पहली बात समझने की यह है कि ए ने जिस काम को किया है बी भी उसी काम को करता है। सबसे पहली बात तो इसी को समझेंगे। अगर बी उसी काम को करता है तो दोनों का जो वर्क है, काम है, वो दोनों का क्या है, सेम है। जितना काम ए ने किया है उतना ही काम बी ने किया है। तो हम हमें दोनों की जो काम की वैल्यू कांस्टेंट माननी होगी, सेम माननी होगी। तो हम दोनों का जो काम है वो हम तीन और छह का एलसीएम लेके चलते हैं और तीन और छह का एलसीएम क्या हो जाएगा, छह आएगा। तीन और छह का जो एलसीएम निकालेंगे छह हो जाएगा। ये हमारा क्या है, टोटल वर्क। ये क्या रहेगा हमारा, टोटल वर्क होगा। अब क्वेश्चन का कहने का अर्थ है कि वर्क कितना हो गया, छह हो गया, और छह वर्क कितने दिन में होता है, तीन दिन में होता है। कि ए जो है छह काम को कितने दिन में करता है, तीन दिन में करता है। तो पर डे कितना करेगा, छह को तीन से भाग कर देंगे, दो में करेगा। अगर छह को छह से भाग करेंगे तो एक में करेगा। तो दो क्या है, दो इफिशियंसी है, क्षमता है ए की, और एक क्या है, ये बी की इफिशियंसी है।
ये ए की है और ये बी की है कि ए पर डे कितना काम करता है, ए अकेला पर डे दो काम करता है और बी अकेला पर डे एक काम करता है। यदि ये दोनों मिलकर काम को करते हैं तो दोनों का मिला के कितना हो जाएगा, ए प्लस बी कितना हो जाएगा हमारा, दो और एक तीन हो जाएगा। ए और प्लस बी कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। और तीन क्या होगा, ये पर डे वर्क होगा दोनों का मिला के, कि ए और बी मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं, तीन काम करते हैं। अब टाइम निकालना, समय निकालना है, और टाइम का जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, वर्क डिवाइड बाई इफिशियंसी होगा। वर्क कितना है, छह, इफिशियंसी कितनी है, तीन, और तीन से भाग कर देंगे दो दिन। तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, दो दिन में करेंगे। और आपका यहाँ पर डी ऑप्शन क्या रहेगा, सही होगा। थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं इनके रूल्स के बारे में। इसमें जो टोटल वर्क बनेगा आपका, टोटल वर्क क्या होता है, टोटल वर्क होता है इफिशियंसी मल्टीप्लाई में टाइम, कि कार्य करने की दर कितनी है और उस काम को करने में कितना समय लगता है। अगर हम दोनों का इंटू करते हैं तो क्या निकल के आता है, टोटल वर्क निकल के आता है। अगर हम बात करते हैं इफिशियंसी कैसे निकालेंगे, तो इफिशियंसी यहाँ से निकालेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो टोटल वर्क डिवाइड में क्या आ जाएगा हमारा, टाइम आ जाएगा। अगर हम टाइम की बात करते हैं, टाइम कैसे निकालेंगे, टोटल वर्क डिवाइड बाई क्या आ जाएगा हमारा, इफिशियंसी हो जाएगा। ठीक है ना, यही रूल है। जब मैंने यहाँ पे इफिशियंसी को फाइंड आउट किया था तो मैंने वर्क को टाइम से डिवाइड किया था, यहाँ पे मैंने टाइम को निकाला है और टाइम निकालने के लिए मैंने वर्क को इफिशियंसी से भाग किया है। और हमेशा इफिशियंसी उसकी होगी जो उस काम को करने वाला होगा, जिसका आप समय निकालने वाले हो। और समय किसका निकालना था इसमें, ए प्लस बी दोनों का निकालना था, और दोनों का निकालना है तो दोनों की इफिशियंसी कितनी है, तीन है, तो तीन से भाग कर देंगे कितना आ जाएगा हमारा, दो दिन क्या होगा, आंसर होगा। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। आपका अगला क्वेश्चन है, A can do a work in छह सही दो बटे तीन days while B can do same work in सोलह सही दो बटे तीन days, how long will it take if they do the work together. एक काम को छह सही दो बटे तीन दिन में करता है, जबकि बी उसी काम को सोलह सही दो बटे तीन दिन में पूरा करता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे। ऑप्शन आपके सामने है। तो सेम पिछला सा क्वेश्चन है, ए पूरा करता है छह सही दो बटे तीन, जो कितना आएगा, छह तीन अठारह और दो बीस, बीस बटे तीन हो जाएगा। अगर बी की बात करते हैं, सिंप्लीफाई करेंगे उसे, अड़तालीस और दो पचास, डिवाइड में कितना आएगा? तीन आएगा। अब हमें एलसीएम लेना है, क्या लेना है? एलसीएम लेना है। और टाइम एंड वर्क में अगर हम एलसीएम लेने की बात करते हैं तो अपर नंबर का एलसीएम लिया जाता है, न्यूमरेटर का एलसीएम लेते हैं। तो केवल 20 और 50 का हम यहाँ पे क्या लेंगे? एलसीएम लेंगे। तो 20 और 50 का एलसीएम क्या हो जाएगा? 100 हो जाएगा, जो हमारा क्या होगा? टोटल वर्क रहेगा। 20 और 50 का एलसीएम कितना हो जाएगा? 100 हो जाएगा। तो 20 से भाग करेंगे 100 को, 20 पंजे 100 पांच आएगा, इनटू में क्या आ जाएगा? 3 आ जाएगा। क्योंकि मैंने भी बताया था अगर हमें इफिशियंसी निकालनी है तो क्या करेंगे? वर्क को डिवाइड करेंगे किससे? टाइम से डिवाइड करेंगे। वर्क कितना है? 100, और टाइम कितना था? ट्वेंटी अपॉन थ्री, तो 20 जो 3 होगा वो थर्ड टर्म हमारी ऊपर आ जाएगी। तो 20 से 5 इंटू में कितना हो जाएगा? 3 हो जाएगा। इसी वजह से मैंने यहाँ पे इंटू में 3 लगाया था। अगर यहाँ पे डिवाइड करते हैं, 50 से डिवाइड करेंगे 100 को, 2 आएगा, और इसके अपॉन कितना है? 3, तो यहाँ पर भी इंटू 3 हो जाएगा। तो इंटू करके कितना हो जाएगा? ये 15 हो जाएगा और ये आपका 6 हो जाएगा। ए की जो इफिशियंसी है वो कितनी है? 15 है, और बी की इफिशियंसी कितनी है? 6 है। तो दोनों की मिला के कितनी हो जाएगी? तो ए प्लस बी कितना हो जाएगा? 15 और 6 21 हो जाएगा। कि ए और बी मिलके कितना काम करते हैं? 21 काम करते हैं। कितने में? पर डे, एक दिन में। कि ए और बी मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं? 21 काम करते हैं। अब हमें टाइम निकालना है तो क्वेश्चन की लाइन क्या है कि दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे। तो टाइम निकालना है, वर्क कितना करना है? 100, एफिशिएंसी कितनी आई है? 21, डिवाइड करेंगे इक्कीस से 4 पे डिवाइड जाएगा, रिमेनिंग कितना बचेगा? 16, और डिवाइड में कितना रहेगा? 21। तो ये आपका आंसर हो जाएगा 4 से ही सोलह बटे इक्कीस। तो आपका ए ऑप्शन क्या रहेगा? सही होगा यहाँ पे। उम्मीद है समझ में आया होगा। इससे आगे आपका अगला क्वेश्चन रहेगा third question. A can do a work in 37 days and B in 111 days if they work on it together, then in how many days will they be able to do the work? Question कह रहा है ए किसी काम को 37 दिन में करता है और बी उसी काम को 111 दिन में पूरा करता है। यदि वे साथ मिलकर काम करते हैं तो बताना होगा तो कितने दिनों में वो उस काम को पूरा करने में क्या होंगे, सक्षम होंगे। ऑप्शन आपके सामने है, सेम क्वेश्चन है। तो ए कंप्लीट करता है कितने डे में? 37 डेज में, और बी कंप्लीट करता है 111 डेज में। दोनों का एलसीएम निकाल लेंगे दोनों का एलसीएम कितना आएगा? वन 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 आएगा, जो हमारा क्या होगा? वर्क रहेगा, टोटल वर्क होगा, हमेशा ध्यान रखना ये। इफिशियंसी निकालेंगे तो 111 को 37 से 37 से क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे, और डिवाइड करने पे कितना आएगा? तीन आएगा। और 111 से यदि हम इसको डिवाइड करते हैं तो हमारा कितना आएगा? एक आएगा। तो ए की जो इफिशियंसी है वो कितनी है? तीन है, और बी की कितनी? एक है। तो दोनों की मिला के कितनी हो जाएगी? ए प्लस बी कितना हो जाएगा हमारा? तीन और एक चार हो जाएगा। तो ए प्लस बी कितना हो जाएगा? चार हो जाएगा। ये क्या है? पर डे वर्क, कि दोनों मिलके कितना काम करते हैं? एक दिन में चार काम करते हैं। टाइम निकालना है समय, क्वेश्चन लिखा हुआ है दोनों मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे काम को। काम कितना है? 111, डिवाइड में दोनों की एफिशिएंसी कितनी है? चार, तो चार से भाग करेंगे, चार दूनी आठ, तीन बचेगा, चार सत्ते अट्ठाईस, थ्री अपॉन फोर, तो twenty seven into three upon four हो जाएगा। तो हमारा बी ऑप्शन क्या होगा पे? सही होगा, सत्ताईस सही तीन बटे चार। तो मैंने तीन क्वेश्चन एक जैसे किए हैं, तो उम्मीद है सभी को समझ में आया होगा। जब भी ये मिलके काम करेंगे तो दोनों की इफिशियंसी को प्लस कर दिया जाएगा, और प्लस करने के बाद जो वर्क होता है उसे क्या कर देते हैं? डिवाइड कर देते हैं। अगेन फिर से नंबर ऑफ डेज गिवन है, टाइम की वैल्यू गिवन है, उनका एलसीएम लेंगे, जो एलसीएम रहेगा वो हमारा क्या होगा? वर्क होगा। वर्क को टाइम से डिवाइड करेंगे तो इफिशियंसी निकल के आ जाएगी। सिंगल सिंगल की इफिशियंसी, अपर नंबर किसका? ए का, और नीचे वाला नंबर किसका? बी का। दोनों के लिए एक साथ के लिए दोनों को क्या कर देंगे? प्लस कर देंगे, और टाइम निकालना है तो वर्क को डिवाइड कर देंगे इफिशियंसी से, आपका आंसर आ जाएगा। Next question, A can do a work in seventy two days and B in ninety days, कि ए किसी काम को सत्तर दिन में और बी नब्बे दिन में पूरा कर देता है। If they work on it together, यदि वे मिलके एक साथ काम करते हैं फॉर टेन डेज, दस दिन तक, यदि वे मिलकर दस दिन तक काम करते हैं, then what fraction of work is left, तो बताना है काम का कितना हिस्सा शेष बचेगा, कितना अंश बच जाएगा। दस दिन काम करने के बाद आपको बताना है कि अभी काम कितना और बचेगा, ये आपको रिप्लाई करना है। तो ए करता है किसी काम को कंप्लीट कितने दिन में? बहत्तर दिन में, और बी कंप्लीट करता है नब्बे दिन में। बहत्तर और नब्बे के यदि हम एलसीएम की बात करते हैं, वर्क जो निकलेगा वो आपको हो जाएगा तीन सौ साठ। बहत्तर और नब्बे का जो एलसीएम आएगा वो कितना हो जाएगा? तीन सौ साठ हो जाएगा। तीन सौ साठ को बहत्तर से भाग करेंगे पांच, नब्बे से भाग करेंगे चार, तो ये तो आपका टोटल वर्क हो गया यहाँ पे।
तो ए की इफिशियंसी कितनी आई है? पाँच आई है, और बी की इफिशियंसी कितनी है? चार है। तो ए प्लस बी की कितनी हो जाएगी? ए प्लस बी की कितनी हो जाएगी? नौ हो जाएगी। कि पर डे कि दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं? नौ काम करते हैं। एक दिन का नौ हो गया। लेकिन क्वेश्चन ने बोला है कि वे दस दिन तक एक साथ काम करते हैं, दस दिन तक। यदि एक दिन का नौ है तो आप बताइए दस दिन का कितना हो जाएगा? दस दिन का हो जाएगा, इंटू कर देंगे नब्बे। अगर एक दिन का नौ है तो दस दिन का कितना हो जाएगा? नब्बे। नब्बे काम हो जाएगा। और ये नब्बे काम कितने दिन का हो गया? दस दिन का। यदि पर डे में वो नौ काम करते हैं तो दस दिन में कितना कर देंगे? नब्बे कर देंगे। तो रिमेनिंग कितना बचेगा? कितना काम बच जाएगा? टोटल कितना था? तीन सौ साठ, जिसमें से नब्बे हो गया तो कितना रह गया? दो सौ सत्तर रह गया, टू सेवन जीरो रह गया। लेकिन इसकी फ्रैक्शन बनानी है तो कितना आएगा? टू सेवन जीरो जो रिमेनिंग था डिवाइड में क्या आएगा? टोटल आएगा। जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगी और नौ से डिवाइड कर देंगे तो कितना आएगा? तीन बटे चार। ये आपका क्या होगा? फ्रैक्शन पार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो कितना काम बचेगा? तीन बटे चार। तो हमेशा ध्यान रखना है, ये आपसे हमेशा फ्रैक्शन ही पूछेगा। क्या पूछेगा? फ्रैक्शन पूछेगा। तो कितना बच गया, पहले तो ये फाइंड आउट करना है कि आपने जो टोटल वर्क लिया है उसमें से कितना रह गया, रिमेनिंग कितना बच गया? टू सेवन जीरो रह गया। अब इसकी फ्रैक्शन बनानी है तो क्या करोगे? टू सेवन जीरो के डिवाइड में कितना आ जाएगा? टोटल वर्क आ जाएगा, थ्री सिक्स जीरो हो जाएगा। आपसे ये भी पूछ सकता है कि कितना काम हो गया, ऐसा भी पूछ सकता है कितना हो गया, कितना हो गया तो 90 के अपॉन में थ्री सिक्स जीरो आ जाएगा, नब्बे के बटे में आ जाएगा फिर, तब आपका आएगा वन अपॉन फोर हो जाएगा आंसर। ठीक है ना, जैसे भी आपसे आंसर पूछता है ऐसे ही आपको क्या करना होगा, रिप्लाई करना होगा। तो इसका आंसर बनेगा आपका ए ऑप्शन, कितना रह गया? थ्री अपॉन फोर रह गया। अगला question, A can do a work तैतीस सही एक बटे तीन डेज एंड बी इन छियासठ सही दो बटे तीन days. If they work on it together for ten days then what fraction of work is left. यदि अगेन फिर से वो दस दिन तक एक साथ मिलकर काम करते हैं तो इसका कितना काम बचेगा। यदि आपको क्वेश्चन समझ में आता है तो वीडियो को रोक के एक बार खुद से करने की कोशिश करें, ठीक है ना। अगर नहीं होता है उसके बाद आप वीडियो को प्ले करके दोबारा से देखें। तो सबसे पहले हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे। तैतीस सही एक बटे तीन इंटू कर लेंगे, तैतीस गुना में तीन कितना हो जाएगा? निन्यानवे और एक सौ, हंड्रेड अपॉन में थ्री आ जाएगा ये तो सिंप्लीफाई करने पे। अगर हम बी की बात करते हैं, बी को सिंप्लीफाई करेंगे, छियासठ इंटू में तीन आएगा तो एक सौ अट्ठानवे प्लस में दो कर लेंगे दो सौ, 200 के अपॉन में तीन हो जाएगा। और मैंने आपको पिछले क्वेश्चन बताया था, जब भी आपको एलसीएम लेना हो फ्रैक्शन वाले पार्ट में तो अपर नंबर का केवल एलसीएम लेते हैं। तो 100 और 200 का एलसीएम लेना है आपको, और 100 और 200 का एलसीएम कितना हो जाएगा? 200 हो जाएगा। जो हमारा क्या होगा? टोटल वर्क रहेगा। डिवाइड करेंगे 200 को 100 से तो दो पे डिवाइड जाएगा। अपॉन में कितना था? थ्री, वो इंटू में रहेगा आपका, सिक्स हो जाएगा। 200 को 200 से डिवाइड करेंगे, एक आएगा। इंटू में कितना आ जाएगा? यहाँ पे भी थ्री अपॉन में, ठीक है। अपॉन वाली जो भी टर्म होगी वो वहाँ पे क्या होगी? इंटू में होगी। तो ए की एफिशिएंसी कितनी है? छह है, और बी की एफिशिएंसी कितनी है? तीन है। तो दोनों की मिला के कितनी हो जाएगी? ए प्लस बी कितना हो जाएगा? छह और तीन नौ हो जाएगा। तो पर डे वर्क कितना हो गया इनका? नौ। कि दोनों मिलके पर डे कितना करते हैं? नौ काम करते हैं। और कितने दिन तक? दस दिन तक। जब पर डे का नौ है तो दस दिन का कितना हो जाएगा? अगेन दस दिन का कितना वर्क हो जाएगा? नब्बे हो जाएगा। अगर ये एक दिन में नौ काम करते हैं तो दस दिन में कितना हो जाएगा? नब्बे। तो रिमेनिंग कितना बचेगा? नब्बे को माइनस कर लेते हैं तो रिमेनिंग वर्क कितना आ जाएगा? एक सौ दस आएगा। रिमेनिंग कितना बचेगा? एक सौ दस। अब इसकी फ्रैक्शन बनाएँगे तो 110 डिवाइड में टोटल 200 था, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगी तो 11 के अपॉन में कितना आएगा? 20 आएगा। तो ग्यारह बटे में बीस इसका क्या होगा? आंसर रहेगा। और आपका ए ऑप्शन क्या रहेगा यहाँ पे? सही होगा। तो जब भी पार्ट पूछेगा तो हमेशा इसका आंसर किसमें होगा? फ्रैक्शन में होगा। और फ्रैक्शन में लाने के लिए रिमेनिंग पूछा है तो रिमेनिंग वैल्यू ऊपर होगी और डिवाइड में क्या रहेगा? हमारा टोटल होगा। तो आंसर इसका ग्यारह बटे बीस। इससे आगे आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, P can do a work 77 days and Q can do the same work in 91 days. If they work on it together for 7 days, then the fraction of the work that is left is. तो आपको बताना है फिर से कि कितना काम शेष बचेगा, कि दोनों सात दिन तक एक साथ काम करते हैं और सात दिन काम करने के बाद अगेन आपको बताना है कि कितना काम शेष रह जाएगा। सिंप्लीफाई करेंगे फिर से, P कंप्लीट करता है 77 डेज में और Q कंप्लीट करता है 91 डेज में। इसके यदि हम एलसीएम की बात करते हैं तो इसका एलसीएम कितना आएगा?
सात से ग्यारह और तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे, नौ, इक्यानवे और नौ, सौ। तो एक हज़ार एक इसका क्या रहेगा? एलसीएम होगा। ठीक है, ये टोटल वर्क फिर से आपका। सतहत्तर और इक्यानवे का जो एलसीएम आएगा वो एक हज़ार एक आएगा। सेवेंटी सेवन से डिवाइड करेंगे तो ये आपका डिवाइड जाएगा तेरह पे, थर्टीन पे जाएगा। और इक्यानवे से डिवाइड करेंगे तो ये आपका डिवाइड जाएगा इलेवन पे। तो दोनों एक साथ करते हैं तो P plus Q कितना हो जाएगा? तेरह ग्यारह चौबीस, कि दोनों मिलकर कितना काम करते हैं? चौबीस काम करते हैं तो चौबीस हो जाएगा पर डे, एक दिन का हो गया इनका, एक दिन का हो गया चौबीस। लेकिन कितने दिन तक करते हैं? सात सात दिन तक, तो इंटू में सात कर देंगे, सात दिन का हो जाएगा सात चौक अट्ठाईस, दो चौदह दो सोलह, तो सात दिन का काम कितना हो गया? एक सौ अड़सठ हो गया। तो रिमेनिंग कितना बचेगा? एक सौ अड़सठ को माइनस कर लेते हैं तो रिमेनिंग आएगा ग्यारह में से आठ गया तीन, नौ में से छह गया तीन, नौ में से गया आठ, आठ सौ तैतीस। अगर इसकी फ्रैक्शन बतानी है तो आठ सौ तैतीस अपॉन में कितना आएगा? One double zero one. Divide कर लेंगे किससे? ये आपका सात से डिवाइड जाएगा, सात एकम सात, सात एकम सात, सात कम तिरसठ, एक सौ उन्नीस, और ये आपका आएगा एक सौ तैतालीस पे। सात से डिवाइड करने के बाद कितना आएगा? एक सौ उन्नीस डिवाइड में कितना आएगा? एक सौ तैतालीस, और आपका यहाँ पे सी ऑप्शन क्या रहेगा? सही होगा। तो यहाँ से आप निकाल सकते हो रिमेनिंग वर्क कितना बचेगा, जिसका आंसर आपको हमेशा किसमें देना होगा? फ्रैक्शन में देना होगा। इससे आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ए एक कार्य को 20 दिनों में पूरा कर सकता है तथा बी उसी कार्य को 25 दिनों में पूरा कर सकता है। ए कंप्लीट करता है 20 डेज में और बी कंप्लीट करता है 25 डेज में। यदि दोनों मिलकर उस काम को करें तो तीन दिनों में कुल कार्य का कितना परसेंट पूरा हो जाएगा? क्वेश्चन कह रहा है यदि तीन दिनों में कुल कार्य का कितना परसेंट कार्य पूरा हो जाएगा, पूरा बताना है तीन दिन में कितना हो गया, रिमेनिंग नहीं बताना है, और उसकी परसेंटेज रिप्लाई करनी है आपको कि तीन दिन में कितना परसेंट हो गया है। तो पहले तो आपको निकालना होगा, फ्रैक्शन निकालनी है कि तीन दिन में कितना काम कंप्लीट हो गया, और परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, इनटू में हंड्रेड करते हैं। अगेन फिर से पहले आपको फ्रैक्शन निकालनी है कि तीन दिन में कितना काम हो गया है, फिर उसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए इनटू में क्या करेंगे, हंड्रेड का इनटू करेंगे। तो ए करता है ट्वेंटी डेज़ में और बी ट्वेंटी फाइव में। एलसीएम कितना आएगा? हंड्रेड आएगा, जो टोटल वर्क होगा। बीस से डिवाइड करेंगे, बीस पंजे सौ, पच्चीस से डिवाइड करेंगे चार। तो ए की जो एफिशिएंसी है, ए की जो एफिशिएंसी है वो कितनी है? पाँच और बी की कितनी है? चार। तो दोनों की मिला के ए प्लस बी की कितनी हो जाएगी? ए प्लस बी की कितनी हो जाएगी? नौ हो जाएगी, पाँच और चार नौ। नौ क्या है? पर डे वर्क, दोनों की एफिशिएंसी मिला के। लेकिन दोनों कितने दिन तक करते हैं? तीन दिन तक करते हैं। तो कितना हो जाएगा? सत्ताईस हो जाएगा। यदि दोनों ने मिलके एक दिन में नौ काम किया है तो तीन दिन का कितना हो जाएगा? सत्ताईस हो जाएगा। तो हमें हमें इसी की फ्रैक्शन बनानी है पहले तो। फ्रैक्शन कितना हो गया? ट्वेंटी सेवन डिवाइड में टोटल हंड्रेड। पहले तो आपको रिप्लाई करना है कितना हो गया, तो ट्वेंटी सेवन हो गया कितने में से? डिवाइड हंड्रेड। अब परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो परसेंटेज में लाने के लिए इंटू में हंड्रेड रहेगा, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा तो कितना बचेगा? ट्वेंटी सेवन परसेंट। तो तीन दिन में कितना परसेंट हो जाएगा? सत्ताईस परसेंट आपका काम हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है समझ में आया होगा। अगर ये रिमेनिंग की बात करता तो हंड्रेड परसेंट में से आप इसको माइनस कर सकते हो, ठीक है ना, तो कितना बचेगा? सेवेंटी थ्री परसेंट आएगा रिमेनिंग की अगर बात करता है तो। अगला question, A can complete fifty percent of a job in nine days. Question कह रहा है ए नौ दिन में किसी काम का पचास परसेंट भाग करता है and B can complete twenty five percent of the job in nine days. और बी नौ दिन में कितना काम करता है? पच्चीस परसेंट करता है। If they work alone, if they together how much of the job can they complete in nine days. यदि वे दोनों मिलकर नौ दिन तक काम करते हैं तो काम का कितना परसेंट भाग हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, ये आपको बताना है। तो ध्यान देंगे सभी। यहाँ पर ए कितने दिन काम करता है? नौ दिन काम करता है। बी यहाँ पे कितने दिन काम करता है? नौ दिन काम करता है। और आंसर भी कितने दिन का ही देना है? नौ दिन का ही देना है, ठीक है ना, क्योंकि टाइम क्या हो गया? सेम हो गया, और टाइम सेम हो गया तो उस टाइम के अंदर उतना ही वर्क होगा जितना वो करते हैं। ए नाइन डेज में कितना करता है? ए करता है नाइन डेज में कितना परसेंट? Fifty percent. और बी कितना करता है नाइन डेज में?
25 परसेंट। और आपको ए प्लस बी का ही बताना है, वो भी नाइन डेज़ का ही बताना है कि नौ दिन में कितना करेंगे। दोनों का टाइम पीरियड सेम है, नौ और नौ, और यहाँ पर भी नौ ही दिन का पूछा है तो इनका वर्क क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा सिंपल। क्योंकि ये दोनों साथ करें या अलग अलग करें, ए नौ दिन में पचास करता है अब भी पचास ही करेगा, बी नौ दिन में पच्चीस करता है वो साथ मिलेगा तो भी पच्चीस ही करेगा अपना हिस्सा, तो तो दोनों का मिला के कितना हो जाएगा, नौ दिन में कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट हो जाएगा। कि दोनों मिलकर नौ दिन में कितना परसेंट कर देंगे, पिछहत्तर परसेंट काम कर देंगे। अगर यहाँ पर टाइम पीरियड अलग अलग होता तो हम इस क्वेश्चन को दूसरे तरीके से सिंप्लीफाई करते हैं, लेकिन टाइम की वैल्यू तीनों जगह कांस्टेंट है, सेम है, तो वर्क सीधा हमारा क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमर एक कार्य को 7.5 दिनों में पूरा कर सकता है तथा रमन उसी कार्य को 12.5 दिनों में पूरा कर सकता है। यदि दोनों मिलकर चार दिन कार्य करें तो कुल कार्य का कितना परसेंट कार्य पूरा हो जाएगा? साढ़े बयासी, अस्सी पॉइंट एक, पिछहत्तर पॉइंट पांच या पिचासी पॉइंट तैतीस परसेंट। तो अमर करता है किसी काम को 7.5 दिनों में पूरा। 7.5 को हम ऐसे लिख सकते हैं जो साढ़े सात है, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे कितना आएगा, सात दूनी चौदह, एक पंद्रह बटे दो आएगा। तो अमर का हो गया पंद्रह डिवाइड बाई टू। अगर रमन की बात करते हैं बारह पॉइंट पांच, बारह पॉइंट पांच को हम लिख सकते हैं साढ़े बारह, बारह से एक बटे दो। इसको सिंप्लीफाई करेंगे कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉइंट टू आएगा। यदि हम दोनों का एलसीएम लेते हैं तो कितना आएगा, सेवेंटी फाइव आ जाएगा। एलसीएम कितना आएगा, सेवेंटी फाइव पिछहत्तर होगा। पंद्रह से डिवाइड करेंगे पांच, और इंटू में कितना आ जाएगा, इंटू में दो आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, और इसके इंटू में भी कितना आएगा, टू आएगा, क्योंकि यहाँ पे डिवाइड में टू है। तो अमर की इफिशियंसी कितनी है, दस, और रमन की कितनी है, छह है, तो दोनों की मिला के कितनी हो जाएगी, दस और छह सोलह हो जाएगी। अब क्वेश्चन कह रहा है यदि दोनों मिलकर चार दिन कार्य करते हैं, दोनों कितने दिन तक, चार दिन तक, तो ये तो हो गया पर डे का, एक दिन का हो गया ये तो, तो चार दिन का कितना हो जाएगा, चार से इंटू कर देंगे, चार दिन का कितना हो जाएगा, चार से इंटू कर देंगे, चौसठ हो जाएगा।
कितना परसेंट पूरा होगा, परसेंटेज निकालना है तो पहले फ्रैक्शन अंश निकालना होगा, 64 डिवाइड में टोटल और परसेंटेज के लिए इंटू में 100, 25 से 3 4 इंटू करेंगे 256, डिवाइड में कितना आएगा 3 आएगा, और 3 से डिवाइड करेंगे आपका तीन अट्ठे चौबीस, तीन पंजे पंद्रह, पिचासी पॉइंट तैतीस परसेंट आपका आंसर बनेगा। फिर अगर आप डिवाइड करोगे तो आपका eighty five point double three percent आपका क्या आएगा, आंसर आएगा इसको डिवाइड करने पे। तो यहाँ पर भी पूछा था कितना हो गया, कितना हो गया, अपर वैल्यू रहेगी, डिवाइड में क्या आएगा, टोटल आएगा, परसेंटेज के लिए कितना रहेगा आपका 100 होगा। Next question, A can finish a work in 18 days, A किसी काम को 18 दिन में पूरा कर सकता है, and B in 36 days, B 36 दिन में पूरा करता है। If they work on it together, यदि वे दोनों मिलकर काम करते हैं फॉर 9 डेज, 9 दिनों तक, यदि वे दोनों मिलकर 9 दिनों तक काम करते हैं, देन व्हाट परसेंट ऑफ, तो बताना है तो कितना परसेंट काम शेष बचेगा। तो ए कंप्लीट करता है 18 में और बी कंप्लीट करता है 36 में। एलसीएम की बात करते हैं, 36 आएगा, 18 से 2, 36 से 1, तो ए की एफिशिएंसी 2 है और बी की कितनी है, 1 है। अगर मैं दोनों की मिला के बात करता हूं, ए प्लस बी की मैं बात करता हूं, तो कितना हो जाएगा, 2 और 1 3 हो जाएगा, जो क्या होगा, पर डे वर्क रहेगा। वे 9 दिनों के लिए एक साथ काम करते हैं, पर डे का 3 है तो 9 डे का कितना होगा, 27 हो जाएगा। अब पूछा रिमेनिंग कितना शेष बचेगा, तो रिमेनिंग निकालना पड़ेगा पहले तो आपको। रिमेनिंग कितना आएगा, 36 माइनस 27, तो रिमेनिंग आपका आएगा 9। परसेंटेज की बात करते हैं तो पहले फ्रैक्शन में लेके आएंगे, तो 9 डिवाइड में टोटल 36 इंटू में 100, तो 9 से 4, 4 से 25, तो कितना आएगा 25%। तो कितने परसेंट काम रह जाएगा, शेष बचेगा, तो 25% आपका क्या बचेगा, शेष बचेगा। तो आज क्लास में हम इतना ही करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद क्लास को देखने के लिए। तो आपको यदि वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली वीडियो भी आप तक पहुंच पाए। धन्यवाद।